Hello all the dynamic, passionate NEET aspirants. Welcome back to Magnet Brains IIT-JEE NEET. मैं हूं डॉक्टर रितिका भारद्वाज और आज जो मैं सेशन आपके लिए लेकर आई हूं ये बेहद इंपॉर्टेंट सेशन है और इसके बारे में क्वेश्चन आप में से हर एक स्टूडेंट के दिमाग में जरूर चल रहा होगा कि how to score 360 marks in NEET biology, क्योंकि biology एक NEET एग्जाम का ऐसा सेक्शन है जो आपको आधा पार करा देता है, अपनी नैया आधी पार लगवा देता है। वाई सो, कैसे हो पाएगा, एक्चुअली में हमें क्या करना पड़ेगा, कैसे प्लान करेंगे, उस बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो बिल्कुल अपना पेन पेपर कॉपी लेकर बैठ जाइए। जितनी चीजें मैं आपको बता रही हूं, हाँ मैं ये बोल रही हूं कि आपको ये नोट करना जरूरी है, जितनी भी चीजें आज मैं इस सेशन में आपको समझाने वाली हूं, ये ही फॉर्मूला आपको आगे आने वाले ईयर्स में अपना बनाकर रखना है अगर आप NEET एग्जाम को क्वालिफाई करना चाहते हैं। तो मैं बिना देर किए ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन स्टार्ट करती हूं, जहां पर हम देखेंगे कि neet Biology में हम 360 मार्क्स कैसे स्कोर कर सकते हैं। एक्चुअली में मैंने आपको NEET एग्जाम के लिए पूरा का पूरा अपडेट बना करके दिया था कि NEET एग्जाम कैसा होता है, क्या सिलेबस होता है, क्या क्राइटेरिया होता है, जहां पर मैंने ऑल अबाउट NEET नाम से एक सेशन बनाया हुआ था। आपको वो सेशन देखना जरूरी है अगर आप और ज्यादा NEET एग्जाम के बारे में जानना चाहते हैं। यहां पर मैं बात करने वाली हूं उसी में से एक सेक्शन की, और वो सेक्शन ये है कि हम NEET एग्जाम में 360 मार्क्स यानी कि जो आधा हिस्सा होता है, 50% मार्क्स उस NEET एग्जाम में आपको सिर्फ biology से मिल जाते हैं। तो वो कैसे मिलेंगे, कैसे होगा, उस बारे में हम बात कर रहे हैं। तो जैसा कि हमें मालूम है कि जो हमारा biology है, biology में हमारा 50% सिलेबस biology कंटेन करता है NEET एग्जाम के लिए, और बाकी 50% में हमारे अदर सब्जेक्ट्स आते हैं। अदर सब्जेक्ट्स हमारे कौन से हैं? फिजिक्स आता है, फिजिक्स आता है और केमिस्ट्री आता है। ठीक है, तो फिजिक्स और केमिस्ट्री आधा हिस्सा लेते हैं और बाकी पूरे आधे हिस्से में क्या है हमारे पास, biology. ठीक है, तो ये हमें कैसे करना है। अच्छा एक चीज समझो, अगर हम biology के स्टूडेंट हैं तो दो रीजंस हैं जो हम biology के स्टूडेंट बने हुए हैं। पहला रीजन ये कि भाई मैं खुद चाहती थी या मैं खुद चाहता था। जैसे मैंने खुशी का, अजीत का मैसेजेस देखे तो मुझे लगा कि नहीं यार ये स्टूडेंट्स खुद से चाहते हैं। कुछ स्टूडेंट्स इतने ज्यादा इतने ज्यादा एस्पायरिंग हैं कि उन्होंने अपने नाम के आगे ऑलरेडी डॉक्टर लगा रखा है। दैट शोज कि वो आपके it is flowing in the blood inside you. तो ये चीज जो है वहां तो लागू हो जाएगी कि 50% उनको तो दिक्कत नहीं आएगी। दिक्कत कहाँ आएगी कि भाई मैंने किसी के किसी और रीजन से biology सब्जेक्ट लिया है। हो सकता है मेरी मम्मी चाहती होंगी कि मुझे डॉक्टर बनना है, मेरे पापा चाहते होंगे मुझे डॉक्टर बनना है, या फिर मेरे किसी बेस्ट फ्रेंड ने biology लिया था तो मुझे भी वही लेना था, इसीलिए मैंने biology ले लिया।
या फिर ये भी हो सकता है कि मुझे मैथ से डर लगता था भैया, इसीलिए मैंने biology ले लिया। तो अगर आपका ऐसा कुछ रीजन है तो ये आपके लिए बहुत आई ओपनिंग सेशन है, ठीक है, क्योंकि जो अभी तक आपने दिमाग में बनाया हुआ था, जो अभी तक आपने सोचा हुआ था, उससे आगे भी बहुत कुछ है जानने के लिए और करने के लिए जो आपको अभी पता चलने वाला है। और जितने स्टूडेंट्स ने विलिंगली biology लिया होगा तो वो समझते हैं कि इस 50% का कितना बड़ा रोल है, ठीक है। देयर इज अ सेइंग, आधे में अजगर और आधे में सब घर, यानी कि आधा हिस्सा खाने का अजगर खा जाता है और आधा हिस्सा बचता है तो उसमें पूरा का पूरा घर खा लेता है, ठीक है। तो ये जो आधा हिस्सा है इस अजगर को पकड़ के चलना है, ठीक है, ये हमें जिता देगा। बाकी फिजिक्स और केमिस्ट्री ऐसा बिल्कुल नहीं है, ध्यान रखिएगा, फिजिक्स और केमिस्ट्री में भी हमें मेहनत करनी है, पर biology वो की है जो आधा आपको जीत में, आधा उस रेस में आपको जिता देती है, है ना। अब ये तो हम समझ गए कि मैम 50% सिलेबस हमारा biology का है, 50% मार्क्स हमें biology से मिलने वाले हैं, 25-25% हमें फिजिक्स और केमिस्ट्री से मिलने वाले हैं, ये तो बात हमें मालूम है। द नेक्स्ट थिंग इज, हमारा टारगेट क्या है? हमारा टारगेट है कि हमें 360 अचीव करना है। हमारा टारगेट है हमें 360 अचीव करना है। कहां पर अचीव करना है 360? biology में। तो ये कैसे होगा? कोई भी चीज अगर आप थोड़ी, मतलब अब देखो दो टाइप के स्टूडेंट्स इस चीज को लेकर होंगे, टारगेट को लेकर, पढ़ाई को लेकर नहीं। एक ऐसे जो बहुत अच्छा पढ़ रहे होंगे तो उन्हें ऑलरेडी मालूम है कि भाई मेरी ऐसी प्रिपरेशन चल रही है कि मुझे 360 स्कोर करने में बहुत ज्यादा मेहनत नहीं करनी है, थोड़ी सी कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स मुझे फॉलो करनी है, मैं 360 अचीव कर सकता हूं, जिनको अपने आप पे भरोसा है, ठीक है। तो वो जो बंच ऑफ स्टूडेंट्स है, that is very good, I am here for you. आपको आखिरी में मैं इस सेशन के प्रो टिप्स देने वाली हूं, जिसके लिए आपको वेट करना है कि भाई मैं बहुत अच्छा स्टूडेंट हूं, लेकिन कुछ प्रो टिप्स हैं जो आपको क्रीम लेयर बनाएगी, वो आपको सेशन के आखिरी में मिलेगी। फॉर नाउ मैं उन स्टूडेंट्स की बात कर रही हूं जिन्हें अपने ऊपर ज्यादा कॉन्फिडेंस फील नहीं होता। जैसा कि मैंने अपने जो मेरे टॉपिक वाइज सेशंस हैं उसमें मैंने कई बच्चों के कमेंट्स देखे जहां पर लिखा हुआ था कि मैम मैंने पूरे क्वेश्चंस सॉल्व नहीं किए हैं करेक्ट, तो मैं डीमोटिवेट हो गई हूं, मेरे सारे आंसर सही नहीं आ रहे हैं, कुछ आंसर्स मेरे गलत आ जाते हैं, मैं डीमोटिवेट हो गई हूँ या मैं डीमोटिवेट हो गया हूं। तो मैं उन स्टूडेंट्स की बात कर रही हूं, यानी मैं बात कर रही हूं कि जो बॉर्डर लाइन स्टूडेंट है और जो एवरेज स्टूडेंट है। देखो ये जो एवरेज स्टूडेंट, जो बॉर्डर लाइन स्टूडेंट होते हैं, जिनको बैक बेंचर जो अपने आप को समझ रहे होंगे, दुनिया आपको क्या समझती है इससे आपको कोई लेना देना नहीं है। आप अपने आप को कहां मानते हो, आप अपने आप को कहां रखते हो, ये आपका स्पिरिट होना चाहिए, वही वही इंपॉर्टेंट होता है। भाई दुनिया का क्या है, बोलने वाले तो बोलेंगे, लोगों का काम है कहना, कहते रहते हैं, पर जो मुझे लगता है वो मेरे लिए जरूरी है।
इस समय बिल्कुल सेल्फिश हो जाने का समय है। ये टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ वाला जो टाइम होता है ना, ये बहुत क्रूशियल टाइम होता है। अगर इस समय आपने इस समय सुस्ता लिया, इस समय मजे कर लिए, तो आगे के जीवन में बहुत हर्डल्स आएंगी, और अगर इस समय मेहनत कर ली तो आगे के जीवन में आपके लिए थोड़ी चीज़ें आसान हो जाती हैं। ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ कि थोड़ी आसान हो जाती हैं, पूरी आसान नहीं होती। देखो, मेहनत कभी आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी, उसका कोई ऑल्टरनेटिव नहीं होता मेहनत का, तो वो आपको कॉलेज में भी करनी पड़ेगी। मैं झूठे आपको ड्रीम्स बिल्कुल नहीं दिखाऊंगी कि कॉलेज में जाके बस कुछ नहीं है भाई, कॉलेज में जाकर को मज़े से आपको घूमना फिरना, इधर उधर बाइक लेके जाना और लड़कियां इधर आधा टाइम सलून में रहना, ऐसा कुछ नहीं होता है। हमारे प्रोफेशन में पढ़ना ही पड़ेगा, है ना, ये मुगालते नहीं पालने हैं। अब बात आती है कि ये जो बॉर्डर लाइन स्टूडेंट है, जो एवरेज स्टूडेंट है, जिनको ये लग रहा है कि शायद मैं 360 अचीव नहीं कर पाऊँ, शायद मैं मतलब मेरे को ऐसा लगता है कि मेरा 360 से 50% आ जाए इतना ही बहुत है, मैं उनकी बात कर रही हूँ। दुनिया में ऐसा कुछ नहीं है, पहली चीज जो हम नहीं कर सकते। आप चाहे being a girl being a boy, अपने दिमाग में not only for biology, not only for NEET, not only for studies, ये अपना रूल बना लो पूरी लाइफ के लिए कि दुनिया में ऐसा कुछ नहीं है जो मैं नहीं कर सकती या जो मैं नहीं कर सकता। एक लड़की हर लड़के का काम कर सकती है, एक लड़का हर लड़की का काम कर सकता है। So there is nothing which is कि ये नहीं हो सकता। आप हर चीज सीख सकते हो, आप हर चीज कर सकते हो। ऐसे ही आप 360 मार्क्स जो है वो बिल्कुल अचीव कर सकते हो। पर अचीव करने के लिए अगर आपको वो चेरी ऑन द केक बनना है तो उसके लिए थोड़ा अलग सोचना पड़ेगा, सिर्फ सोच में अंतर रखना पड़ेगा। और सबसे पहली बात आपको अपने दिमाग में ये बैठा लेनी है कि मैं ये कर सकता हूं और मैं ये कर सकती हूं और मैं करूंगी। I don't look for any other alternative. जिस दिन ये मान लिया ना कि नहीं यार चलो नहीं भी होगा तो चल जाएगा, कुछ और कर लेंगे, बस कहानी खत्म है। कुछ नहीं, यही करना है, कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। 360 लाना है मुझे। आपको मैं मैं ये चीज लिख कर देने को तैयार हूं कि अगर आप आप एकदम बॉर्डर लाइन स्टूडेंट भी हो और अगर आप अपने मन में बना लो कि 360 लाना है, इस सेशन में बताए गए हर एक पॉइंट को फॉलो कर लो, आपको कोई रोक नहीं सकता कि आप अपना टारगेट अचीव ना कर पाओ। आप अपना टारगेट अचीव कर ही लोगे, ठीक है। तो अब बात करते हैं कि कैसे करना है। अभी हमें यह मालूम है जो टॉपर है ऑलरेडी स्कूल में, जो अच्छा पढ़ रहा है वो तो कर ही लेगा, उसके लिए प्रो टिप्स मैं बताने वाली हूं। जो एवरेज स्टूडेंट हैं उनका आधा तो हिस्सा उन्हें मालूम है कि हम कर लेंगे, उस आधे का आगे का क्या करना है वो मैं बताने वाली हूं कि कैसे प्लान बनाना है, कैसे क्या चीज करें कि हमारा 360 आ जाए। और जो बाकी स्टूडेंट्स हैं जो एकदम बॉर्डर लाइन है, जिनको शायद थोड़ा स्ट्रगल लग रहा होगा चीजें समझने में, और लगना लगना स्वाभाविक है, क्यों? क्योंकि biology में बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो थोड़ी डिफरेंट होती हैं, जिनको हमें एफर्ट डालना पड़ता है। जैसे कि अगर मैं बोलती हूँ नाइट्रोजनस बैक्टीरिया का आप नाम याद कर लो, एग्जाम्पल नॉस्टॉक और एनाबीना होता है, साइनोबैक्टीरिया को ब्लू ग्रीन, अरे तो नाम में थोड़ा मुश्किल हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे आज तक नाम याद करने में बहुत मुश्किल होता है, मुझे जनरली नाम याद नहीं होते, आसानी से याद नहीं होते, टाइम लगता है, पर हो जाते हैं ना। तो सब हो सकता है, होने को सब हो सकता है। हमें ये मान लेना है कि ठीक है, थोड़ा सा अगर मुझे टफ लग भी रहा है मैं कर लूंगा, मेरे अंदर स्पिरिट है, मैं कर लूंगा। अब करना क्या है उसके बारे में बात करते हैं। अभी हमारा टारगेट क्या है, 360 मार्क्स हमको अचीव करने हैं और ये 360 मार्क्स हमारे NEET के एग्जाम का 50% पॉइंट है। बाकी 50% में फिजिक्स केमिस्ट्री है, वो सर लोग आपको गाइड कर देंगे। अब हमारा सबसे पहला पॉइंट होता है make a plan for entire year. ऐसा नहीं है कि मैं दो दिन का बना लूं, I I need to make a plan for entire year. ऐसा नहीं है एक हफ्ते आज मेरा मन कर रहा है, नहीं यार आज मैंने रितिका मैम का वीडियो देख लिया है, मुझे 360 अचीव करना है, मैंने एक हफ्ते का सेशन बना दिया, एक हफ्ते का मैंने पूरा का पूरा टाइम टेबल बना लिया है, एक हफ्ते बाद टाइम टाइम फिस, ऐसा नहीं करना है। पूरे साल भर का अपने दिमाग में पिक्चर बैठा लो, मुझे इस साल में क्या-क्या करना है, ठीक है। तो हमें पूरे साल का एक प्लान बनाना है और वो प्लान कैसे बनेगा अब मैं उस पे आ रही हूं। सबसे पहली चीज होती है प्लान आउट करना, ठीक है। और मैं यहां पर आपको एक चीज और बताना चाहती हूं, प्लान आउट करने के साथ साथ जो दूसरी चीज होती है वो होती है स्केड्यूल बनाना, और दोनों में डिफरेंस है। प्लान मुझे ये करना है कि मुझे, ध्यान से सुनना, प्लान मुझे ये करना है कि मुझे पता है मेरा biology 50% मार्क्स कवर करता है NEET के एग्जाम में, बाकी 50% मार्क्स मुझे मिलते हैं फिजिक्स और केमिस्ट्री से। तो biology ऐसा सब्जेक्ट है जिसको मेरे प्लान में हर दिन रहना पड़ेगा। Biology needs to be there in my plan every day. I can not study it alternative day. मुझे रोज biology का अपने आप को पढ़ाई करनी है। और जब इतना इतना इंपॉर्टेंट है ये सब्जेक्ट, तो ऐसा नहीं है कि मैंने उठकर सिर्फ एक चैप्टर पढ़ लिया या एक टॉपिक पढ़ लिया, उस टॉपिक को पढ़ने के बाद मैंने उसे छोड़ दिया, अब चलो कल पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक। ये गलती भी नहीं करनी है, ये गलती भी नहीं करनी है। एक दिन में पहले तो अपना प्लान बना लो। प्लान ऐसे कि मुझे एक महीने में या एक हफ्ते में कितने चैप्टर्स biology के कंप्लीट करने हैं, कितने चैप्टर्स फिजिक्स और केमिस्ट्री के कंप्लीट करने हैं। एक बात मैं बहुत साफ साफ शब्दों में कह देना चाहती हूं कि अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि biology 50% है तो मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री को कॉम्प्रोमाइज कर सकता हूं या कर सकती हूं, तो आप गलत हैं।
आप कॉम्प्रोमाइज फिजिक्स केमिस्ट्री को बिल्कुल नहीं कर सकते क्योंकि वहीं पर आपको टफ लगता है, ये तो फिर भी आपके हाथ में आ ही जाता है। ये तो वो रोटी और चावल है जो खाने में खाना ही है, लेकिन बिना दाल सब्जी के काम नहीं चलेगा। तो वो जो चीज है ना वो दाल सब्जी है, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उसको छोड़ना नहीं है, इस इस गलतफहमी में बिल्कुल मत आना। But yes, the core thing which is biology is important और उसे आपको अपने रोजमर्रा के टाइम टेबल में मेंशन करके चलना है। तो प्लान बनाने में और स्केड्यूल बनाने में अंतर है। प्लान ये बनाना है कि मुझे एक वीक में, एक महीने में कितने चैप्टर्स करने हैं, फिजिक्स को लेकर, केमिस्ट्री को लेकर, biology को लेकर, ठीक है। और स्केड्यूल मेरा क्या रहेगा कि आप आप मुझे फॉलो कर रहे हो, आप magnet brains IIT JEE NEET की टीम को फॉलो कर रहे हो, तो आपके लिए स्केड्यूल बनाना और भी आसान है क्योंकि कम्युनिटी पोस्ट पर आपके लिए ऑलरेडी एक हफ्ते का टाइम टेबल अपलोडेड रहता है, जहां पर जाकर आप ये देख सकते हो कि मैं इस वीक क्या क्या चीजें पढ़ने वाला हूं, पढ़ सकता हूं या पढ़ूंगी। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे मैंने मुझे मालूम है कि मेरे लिए मेरे पास ये एक हाथ में है टॉपिक्स और एक हफ्ते का मेरे पास टॉपिक्स हैं हाथ में, तो मैं उस हिसाब से अपना टाइम टेबल बना लूं। अपना टाइम टेबल कैसे बनाना, मैंने सेशन देख लिया, अब देखो आपको स्कूल भी जाना है, सेशंस भी देखना है, ठीक है, खुद की सेल्फ स्टडी भी करनी है, और जब आप ये तीनों चीजें कर लेते हो ना तो दिन भर में आपके पास ज्यादा टाइम नहीं बचता। पर टाइम तो आपको निकालना पड़ेगा, खाना भी खाना है, थोड़ा खुद को रेस्ट भी देना है। अगर आप खुद को रेस्ट नहीं दे रहे हो और आप लगे हो लगे हो लगे हो, अपने आप को घिसते चले जा रहे हो, तो एक टाइम पर जाकर दम तोड़ दोगे। इसीलिए वो खुद को रेस्ट देना भी जरूरी है, मेरा खुद का टाइम भी जरूरी है। पांच मिनट का हो, दस मिनट का हो, ये मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ कि मेरे को मतलब शायद वो मेरे उस टाइम पर हो सकता है गलत था, पर मैंने ये गलती करी है, इसीलिए मैं नहीं चाहती कि आप ये गलती करो। मैंने क्या गलती करी, अगर मैं सुबह दस बजे से पढ़ने बैठती थी तो मैं छह बजे तक पढ़ती रहती थी, मैं बीच में उठती नहीं थी। हाँ, मैं खाना खाने के लिए भी नहीं उठती थी, दस बजे ही खाना खा के बैठती थी। मुझे ऐसा लगता था कि खाना ज़्यादा देर तक खाने में मेरा टाइम वेस्ट होगा, और मुझे ऐसा भी लगता था कि मैं सिर्फ सब्जी रोटी खा लूँ, दाल चावल खाने में मेरा टाइम वेस्ट होगा, मुझे जल्दी से खाना खा के पढ़ना है। लेकिन वो कहीं ना कहीं गलत था। उसमें क्या होता है, आप अपना माइंड जो है वो पूरे टाइम आप पढ़ रहे हो, पढ़ रहे हो, पढ़ रहे हो, कंटिन्यूसली पढ़ रहे हो, कहीं ना कहीं थकान आ जाती है, आप थक जाते हो। इंसान हो यार, हर इंसान थक सकता है, थक जाते हो तो फिर वो उतना इफेक्टिव नहीं हो पाता। फिर उसके मुझे काफ़ी टाइम बाद रियलाइज हुआ कि अगर मैं सुबह खाना ना खा के अगर 10 बजे से 6 बजे तक पढ़ना चाहती हूँ तो मुझे बीच में एक घंटे खाने का ब्रेक ले लेना चाहिए या आधा घंटे खाने का ब्रेक एटलीस्ट ले लेना चाहिए, जिससे कि मेरा माइंड वापस फ्रेशन अप हो जाएगा। ठीक है, ये आप इसे थका दोगे तो फिर कहाँ पहुंचोगे, इसे नहीं थकाना है। तो आपने पहले प्लान बनाया, मुझे कितने, ये प्लान में हमारे क्या होना चाहिए, how many chapters do I focus, chapters को लेकर और टॉपिक्स को लेकर, चैप्टर्स को लेकर और टॉपिक्स को लेकर मेरा प्लान बनेगा।
और स्केड्यूल मेरा जो टाइम टेबल बनेगा, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, उस पूरे वीक का मैं कितना टाइम दूंगा और कौन-कौन से डेज में मुझे क्या-क्या पढ़ना है, ये दोनों चीजें आएंगी आपके स्केड्यूल में। ठीक है, अगर मैं ये बात बताना चाहती हूँ स्केड्यूल को लेकर, this is what I have done. मुझे ऐसा लगता था कि अगर मैं सुबह चार बजे से आठ बजे तक में पढ़ाई कर लेती हूँ, है ना, देयर इज इनफ टाइम, तो अगर मैंने इसमें एक चैप्टर पूरा कंप्लीट कर लिया या मैंने इसमें दो सब्जेक्ट के आधे आधे चैप्टर्स या एक एक चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं, बहुत टाइम है, तो उस समय वो जो मेरा टाइम है उसके बाद आठ बजे के बाद मेरे पास पूरा दिन है where I have already completed this much. तो मुझे ऐसा बहुत एनर्जी लगती थी, मुझे लगता था यार इतना तो मैंने पढ़ लिया, तो मेरा टारगेट जो था कि मुझे पांच चैप्टर पढ़ने, उसमें से दो तो मैंने पढ़ लिए, अब मुझे तीन चैप्टर पढ़ने हैं, तो दिन भर में मैं तीन चैप्टर पढ़ लूंगी और रात को मैं एक बार रिवाइज कर लूंगी। तो आपका जो स्केड्यूल है वो ऐसा होना चाहिए कि जहां पर आप इफेक्टिवली काम कर सको। ऐसा नहीं है, ये एकदम मिथ है, लोगों की कही हुई बातों पर बिल्कुल मत जाना। और अगर मैं कह रही हूं मैंने चार बजे उठ के पढ़ाई करी है तो मेरी बात पे इस जगह मत मानना। अगर आपको लगता है कि आप रात को अच्छी पढ़ाई कर दे रहे हो तो I will suggest आप रात को पढ़ाई करो। अगर आपको लगता है आप सुबह अच्छी पढ़ाई कर ले रहे हो तो I will suggest आप सुबह अच्छी पढ़ाई करो। Quality of study is very important. Doesn't matter what is the time, doesn't matter मेरे पड़ोस वाला लड़का सुबह उठ के चार बजे पढ़ रहा है या मेरे पड़ोस वाली लड़की सुबह उठ के चार बजे पढ़ रही है या मेरा क्लासमेट सुबह उठ जाता है, उसका लास्ट सीन मुझे सुबह चार बजे का दिखा, हाँ पढ़ने के लिए उठा होगा। गलत। दूसरे को देख के मत करो, अपने आप को देख के करो। मेरी कैपेबिलिटी क्या है। मैं तो इसलिए उठ, मैं इसलिए सुबह चार बजे उठ जाती थी, मुझे लगता था कि मैंने अगर सुबह सुबह इतना सारा पढ़ लिया तो मेरे पास पूरा दिन रहेगा बहुत सारा पढ़ने के लिए। और दूसरा मुझे ये भी लगता था कि यार रात को क्या है, जब सब सो जाते हैं तो यार इंसान है अपन भी, अपना भी मन करता है जब सब सो रहे हैं तो यार मैं भी थोड़ा सो जाऊँ, कूलर में सब सो रहे हैं मैं भी थोड़ा सो जाऊँ, सब रजाई ओढ़ के, ओढ़ के सो रहे हैं मुझे भी नींद आ रही है। तो अपने मन को क्यों मारना है, पढ़ना है ना, कुछ अचीव करना है ना, अपने आप को पनिशमेंट थोड़ी देनी है। तो इसीलिए अपने हिसाब से सुबह का टाइम अच्छा लग रहा है सुबह का टाइम प्लान बना लो, रात का टाइम अच्छा लग रहा है रात का टाइम का प्लान बना लो, और प्लान बना लो कि कितने, कितने, कितना टाइम देना है और किस हिसाब से मुझे किन किन डेज में कौन कौन सी सब्जेक्ट को लेके चलना है। और प्लान में आएगा कितने चैप्टर्स कितने टॉपिक्स मुझे कंप्लीट करने हैं। I hope इन दोनों बातों पर आपका माइंड क्लियर हो गया होगा। ठीक है, नेक्स्ट आता है स्टे मोटिवेटेड। मैं, मैंने आपसे बोला ना कि अभी हो सकता है आप मेरा वीडियो देख रहे हो, आपको लगेगा मैं 360 अचीव कर लूंगा, और कर सकते हो। अगर आप वीडियो देख रहे हो आप कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। आप कोई भी स्टूडेंट हो, कहीं के भी स्टूडेंट हो, चाहे आप कितना अच्छा परफॉर्म करते हो या आप बुरा भी परफॉर्म कर देते होगे ना, तो भी आप 360 अचीव कर सकते हो। बट द थिंग इज कि आपको ये प्लान फॉलो करना है जो आज के इस वीडियो में आपके सामने आया है। प्लान और स्केड्यूल मैं समझा चुकी हूँ। अब मोटिवेटेड रहना क्यों जरूरी है, मुझे देख कर लग गया मैंने कर, मैं कर लूंगा, एक हफ्ते बाद खेल खत्म।
एक हफ्ते बाद वापस से वही ढर्रा चालू, स्कूल जा रहे हैं, आ रहे हैं, थक गए हैं, सो गए थोड़ी देर, सो के उठे तो थोड़ा सा ब्रेकफास्ट कुछ खा पी लिया, फिर कोई दोस्त आ गया वहां चले गए। मेरे दिमाग में है कि मुझे 360 अचीव करना है, पर थोड़ा सा ये कर लूं, अपने आप को एक्सक्यूजेस दे रहे हैं, वो चीज नहीं चलेगी। आपको मैंने ये नहीं, मैं ये नहीं कह रही कंसिस्टेंट रहो, अभी मैं कह रही हूं कि आप मोटिवेटेड रहो। मोटिवेटेड रहने का मतलब क्या है कि मेरे दिमाग में वो एम चल रहा है, मेरे को वो वाइट कोट आंख बंद करते ही दिखता है, मेरे को वो स्टेथोस्कोप ऐसा लगता है कि बस लगा ही है। वो चीज मुझे मोटिवेटेड, मतलब अपने आप को याद दिलाते रहना है। मेरा एम ये नहीं है कि मैं शाम को दो घंटा दोस्त के साथ घूम के आ जाऊं, मेरा एम ये नहीं है कि मैं मोमोज खाने या पानीपुरी खाने चला जाऊं, मेरा एम ये है कि मुझे डॉक्टर बनना है। उस एम के सामने बाकी सारी चीजें मुझे बहुत छोटी लगती हैं, तो मैं कभी उससे भटकती नहीं हूं। तो ये जो स्टे मोटिवेटेड है, ये आपको अपने आप को रखना पड़ेगा। अपनी लड़ाई जीवन में हमेशा खुद ही लड़नी पड़ती है। जब एक इंसान पैदा होता है, जब एक ऑर्गेनिज्म is taking birth, जब पैदा होता है तो उस समय उसको बहुत कष्ट होता है, लेकिन वो उसे खुद ही करना पड़ता है। जब इंसान मरता है तब भी बहुत कष्ट होता है, वो भी उसे खुद करना पड़ता है। तो जब हम दुनिया के दो सबसे बड़े काम खुद कर सकते हैं, तो क्या अपने आप को मोटिवेटेड नहीं रख सकते? उसके लिए हमें क्या किसी और चीज की जरूरत पड़ेगी? क्या हमें कोई आके बताएगा कि आपको ये काम करना चाहिए? नहीं, खुद से मोटिवेटेड रहना पड़ेगा। मोटिवेटेड रहने के लिए क्या करें? ऐसी चीज से जुड़ो, ऐसे ग्रुप से जुड़ो, ऐसे लोगों से जुड़ो जो आपके जैसा सोचते हो, जो आपकी उस राह पर चलने में मदद कर सकते हो। Magnet brains IIT JEE NEET का जो प्लेटफॉर्म है, हमारा मुद्दा ही ये है, हमारा एम ही ये है। आपको हर हर बार एक शॉर्ट में कोई नई इंफॉर्मेशन मिलती है, आपको हर बार एक वीडियो में नई इंफॉर्मेशन मिलती है। कभी हो सकता है कि आपके, आपको पढ़ते पढ़ते टाइम ना मिले कि NEET ने, एनटीए ने क्या नया रूल निकाल दिया है, क्या नया पॉइंट वो लेकर आए हैं, आपको नहीं मिलेगा टाइम, कोई बात नहीं, हमें पता है, हम उस चीज के लिए भी आपको अपडेटेड रखते हैं। गाइडेंस कि क्या मैं, कुछ स्टूडेंट्स को लगता है, अब एक प्रीवियस सेशन था मिथ्स अबाउट मेडिकल कॉलेज, जहां पर कई स्टूडेंट्स तो ये सोच के पीछे हो जाते हैं कि यार फीस बहुत लगेगी, वहां पर आपकी सारी चीजें सॉल्व की गई। तो we are there continuously with you, we are there consistently with you, standing for you कि भाई आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आप मोटिवेटेड रहोगे। एक चीज तो आपको यहां से मिल जाएगी। दूसरी चीज, अपना, अपने आप को ऐसे लोगों के बीच में रखो, उनका ऑरा ऐसा होना चाहिए जैसा आप सोचते हो, तो आप उस दौड़ में हमेशा आगे ही रहोगे, मोटिवेटेड ही रहोगे। चार दोस्त बनाओ, लेकिन एम वाले बनाओ, जो ये एम करते हो। यार मैं ये नहीं कहती, हो सकता है कि आपके फ्रेंड का एम होगा आईआईटी में जाना, हो सकता है आपके फ्रेंड का एम होगा कुछ आईआईएचएम में जाकर के करना या मैनेजमेंट में कुछ करना, कोई दिक्कत नहीं है, पर उसके पास एम है ना।
तो आप उससे दोस्ती रख सकते हो। पर अगर मैं सही बात बताऊं, अगर किसी दोस्त को ऐसा लगता है यार क्या करना है पढ़ लिख के, छोड़ना है यार, कहाँ लगा है, सब आ जाएंगे, पास वास हो जाएंगे, वो कॉलेज नहीं मिलेगा तो दूसरा ले लेना, फिर तो you are on the wrong track and you are wasting your time, you can not afford that. अच्छे लोगों में रहो। मैंने आपसे पहले भी बोला था, वर्चुअल ग्रुप बनाओ, कमेंट करो। कमेंट सेक्शन में आपको कई बार ऐसे फ्रेंड्स मिल जाते हैं, कई बार ऐसे लोग मिल जाते हैं जो आपकी तरह पढ़ना चाहते हैं, आपके क्वेश्चन का आंसर देते हैं, आपके डाउट पर सोल्यूशन देते हैं वो भी, या फिर आपने डाउट पूछा तो वो भी पूछते हैं भाई मेरा भी डाउट है। ऐसे लोगों से जुड़ो, वर्चुअल ग्रुप बनाओ, डीपीपी शेयर करो, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम शेयर करो, मिलके शेयर, मिलके सॉल्व करो, मोटिवेटेड रहोगे क्योंकि वहां सबका स्पिरिट वही है, हंड्रेड परसेंट एनर्जी के साथ उनको NEET क्वालिफाई करना है। तो you need to stay motivated और इसके लिए अपने आप को एक्सक्यूज देना बंद और सही लोगों का साथ चुनना है, ठीक है। अपने एम से भटकना नहीं है। अब जरूरत समझो उस चीज की, सोचो कैसा लगेगा जिस दिन मम्मी पापा के सामने आपको वो व्हाइट कोट पहनाया जाएगा, उतने भरे पूरे ऑडिटोरियम में आपको इतना बड़ा डेजिग्नेशन दे दिया जाएगा कि आप अपने नाम के आगे डॉक्टर लगा सको। जब आपकी फैमिली प्राउड फील करेगी आप पर, आप बाहर निकलोगे तो लोग देखेंगे यार इसने कितनी मेहनत करी होगी, यार ये डॉक्टर है। वो चीज आपको अंदर से फील होगी, आपको मोटिवेटेड रहना है। और उसके बाद आती है कंसिस्टेंसी। मैंने कहा था मोटिवेटेड और कंसिस्टेंसी में डिफरेंस है। मोटिवेटेड रहना मतलब मुझे मालूम है कि दो घंटे मेरे वेस्ट हो रहे हैं। कंसिस्टेंट रहना मतलब कि मैंने एक हफ्ते अच्छी पढ़ाई करी, फिर आगे वाला एक हफ्ता मैं ऐसे ही हो गया, मेरे को नहीं समझ में आया, मेरा मूड ठीक नहीं था, आ, मेरे घर में लड़ाई हो गई, मम्मी ने कुछ बोल दिया, भैया ने कुछ बोल दिया, दीदी ने कुछ बोल दिया, तो मैं अपना एम से भटक गई, मुझे गुस्सा आ गया, मेरे को पढ़ाई नहीं करनी है, अब तुम लोग कर लो जो तुमको करना है। ऐसे करके काम नहीं चलेगा। उनका भला नहीं हो रहा बेटा, भला अपना होने वाला है, है ना। आप स्टूडेंट हो, आपका भला होने वाला है। कंसिस्टेंसी आपको अपनी पढ़ाई को लेकर रखनी पड़ेगी कि मैंने जो प्लान बनाया है कि मैं इस अच्छा इस चैप्टर को कंप्लीट करना है, इस टॉपिक को कंप्लीट करना है और इतने दिन में करना है, इतने टाइम में करना है, वो मुझे कंसिस्टेंटली फॉलो करना है। एक हफ्ते के बाद ऐसा नहीं है कि घूमने चले जाऊं। और एक चीज और होती है, कभी कभी मान लो आपने मंडे से लेकर संडे तक का टाइम टेबल बना लिया, ट्यूसडे के दिन आपकी तबीयत खराब हो गई, आप पढ़ नहीं पाए। So that is a genuine reason. I don't say कि बिल्कुल मरते मरते भी काम करने की जरूरत है या मरते मरते भी पढ़ाई करने की जरूरत है। तो you can take a break for a day. आप वो चीज को टुकड़ों में तोड़ लो। जितना मैंने सोचा था, मैंने सोचा था ट्यूसडे को मुझे एक चैप्टर biology का करना है, एक फिजिक्स का करना है, एक केमिस्ट्री का करना है और फिर biology मुझे दो बार पढ़नी है, रिवाइज करना जरूरी है, थ्री सिक्सटी मार्क्स की आएगी। मैंने ये सोचा था ना कि तीन चैप्टर करना है और रिविजन करना है। अगर मान लो उसमें आपके पांच घंटे लगते हैं तो वो पांच घंटे को आगे आने वाले डेज में ब्रेक कर लो और थोड़ा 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 काम वेडनेसडे को कर लिया, थोड़ा थर्सडे को, फ्राइडे को, सैटरडे को, संडे को, with the already plan time table जो आपने उन पर्टिकुलर डेज के लिए किया है। तो कोई बात नहीं, अगर मेरा एक दिन छूट गया है तो मैं इसे डिवाइड करके कंप्लीट कर लूंगा। मेरा टारगेट ये मुझे संडे तक ये कंप्लीट करना है, ठीक।
लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है चलो एक्सक्यूज ले लेता हूं, एक दिन अगर छूट भी गया, मैम ने बोला था एक दिन का छूट जाएगा तो आगे कंटिन्यू कर सकते हो, यही तो मैं बोल रहा हूं। नहीं, एक्सक्यूज देकर नहीं, तो फिर तो आपका मोटिवेशन हैम्पर हो जाएगा एक्सक्यूज दे दिया तो। इसीलिए कंसिस्टेंट रहना है और मोटिवेटेड रहना है। मोटिवेटेड मतलब पूरे टाइम एम दिखना चाहिए, कंसिस्टेंट मतलब जो मैंने प्लान बनाया है, जो मैंने स्केड्यूल बनाया है, वो मुझे फॉलो करना है पूरे साल। ये अगर आप इलेवेंथ में हो पूरे दो साल, अगर आप ट्वेल्थ में हो अब एक साल बचा है, एक साल पार कर आए हो, अगर आप टेंथ में हो so you have a long run to go and you are watching this at the right time. आप इस सेशन को बिल्कुल सही समय पर देख रहे हो, सही समय पर आपकी आंख खुल गई, मैं बहुत खुश हूं। अगर आप टेंथ में हो तो मुझे जरूर बता देना कमेंट में। It makes me feel very happy when, when a person is already enthusiastic to take that subject, to take into that profession. ठीक है, तो ये वाली बात हो गई हमारी मोटिवेटेड और कंसिस्टेंट रहने वाली। नाउ द नेक्स्ट इज, ये तो हम यहां तक कर लेंगे, अब नोट्स कैसे बनाने हैं। इस पूरे प्लान में, एंटायर ईयर में सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा है नोट्स बनाने का। क्यों? क्योंकि इलेवेंथ के नोट्स ट्वेल्थ में जाके भी पढ़ने हैं, ठीक है, ट्वेल्थ में जब पढ़ रहे हो तो ट्वेल्थ का ऑलरेडी पढ़ना है, फिर साथ में इलेवेंथ रिवाइज भी करनी पड़ेगी। तो नोट्स ऐसे होने चाहिए जैसे पेज पलटा और मैं समझ गई कि उसमें क्या-क्या लिखा था, मुझे एक एक लाइन पढ़ने की जरूरत नहीं। अरे एक एक लाइन तो आपकी बुक में भी लिखी है यार, थ्योरी तो वहां पर भी है। नोट्स में और थ्योरी में अंतर क्या है अगर पैराग्राफ पूरा का पूरा छाप दिया? ऐसा नहीं करना है। स्मार्ट नोट्स बनाने हैं, स्मार्ट नोट्स। स्मार्ट नोट्स का मतलब होता है, पहली चीज, सबसे पहली बात होती है स्मार्ट नोट्स का मतलब पॉइंट्स में लेकर आओ। मैं यहां पर लिख रही हूं, ध्यान से देखना, ठीक है। सबसे पहली चीज, आप इसको कैसे लेकर आओ, पॉइंट्स में लेकर आओ, चीजों को पॉइंट्स में लेकर आओ, पूरे पूरे पैराग्राफ्स नहीं लिखो। उसके बाद पॉइंट्स में लिखने के बाद हाईलाइटर का यूज करो, हाईलाइट करने के लिए यूज करो, ठीक है, हाईलाइटर का यूज करो। हाईलाइटर का यूज क्यों करना है? जब आप एग्जाम देने जाओगे, मान लो फॉर एग्जाम्पल नाइट्रोजन फिक्सेशन कराने वाला सेल होता है हेट्रोसिस्ट, वो एक बॉडी में एक अलग से सेल है जो नाइट्रोजन फिक्सेशन कराता है। सेशन देखा है आपने तो आपको पता होगा। तो वो हेट्रोसिस्ट जो सेल है उसके बारे में मैंने चार पांच चीजें लिखी हुई थी, ठीक है, या मैंने उस पूरे ऑर्गेनिज्म के बारे में सब कुछ लिखा था और हेट्रोसिस्ट भी लिखा था, लेकिन मैंने उसे हाईलाइट नहीं किया था, तो मुझे एग्जाम में वो याद करने में दिक्कत आएगी। जैसे ही एग्जाम में मुझे क्वेश्चन में दिखेगा हेट्रोसिस्ट मेंशन है, मुझे मेरे सामने वही पेज मेरी आंखों के सामने ओपन हो जाता है अपने आप, मेरे दिमाग में वही पेज पर मैं पहुंच जाती हूँ जहां पर मैंने हाईलाइट करके लिखा था। क्योंकि हमें, हमारे ह्यूमन टेंडेंसी है, हमें कलर्स बहुत ज्यादा याद रहते हैं। छोटे बच्चों का आप स्कूल चले जाओ कलरफुल क्यों होता है? क्योंकि उनको आदत होती है ज्यादा कलर देख के वो ज्यादा अच्छे से याद कर पाते हैं। तो हम ये चीज फॉलो कर सकते हैं। उसके बाद पॉइंट्स में लिखना, हाईलाइट करना, फ्लो चार्ट्स बनाना, डायग्राम्स बनाना, ये सारी चीजें आती हैं हमारे किसमें, राइटिंग ऑफ नोट्स, कैसे नोट्स बनाने हैं वो पैटर्न। जब मैं आपको अपने सेशन में नोट्स बनवाती हूँ तो मैं इसी तरीके से बनवाती हूँ, कलर्स यूज करती हूँ, डायग्राम्स अलग से बनाती हूँ, सो that वो आपको ज्यादा याद रहे, विजुअलाइज होके। ठीक है, इतना हो गया। आप इसको अगर नोट करना चाहते हैं नोट कर लीजिए। अच्छा, अब बात आती है कि हम अब क्या करें। हमने चलो ये सारा तो फॉलो कर लिया, तो अब आखिरी में आपके पास बचता है रिवीजन। जो भी आपने प्लान बनाया, जो भी आपने स्केड्यूल बनाया, उसमें रिवीजन को जरूर डालो। Until and unless you revise anything you are not going to remember it completely. हाँ, पढ़ने, पढ़ लेने से मुझे 80% समझ में आ जाता है, लेकिन मुझे 100% पर पहुंचना पड़ेगा, तब जाके मेरे मार्क्स जो हैं वो 360 आ पाएंगे। तो मुझे 100% पे पहुंचने के लिए क्या करना पड़ेगा, रिविजन करना पड़ेगा। रिवीजन करने से मेरे स्ट्रांग होंगे पॉइंट्स। जो मैंने चैप्टर सुबह पढ़े हैं दो, उनको मुझे रात में रिवाइज करके ही सोना है, या कम से कम अगले दिन में मुझे एक टाइम जरूर ऐसा ढूंढना है जब मैं रिवाइज करूं। पर मेरी कोर एडवाइस ये है आपके लिए कि आप सुबह जो चैप्टर पढ़ रहे हैं उसको कम से कम ए, उसी दिन, उसी दिन, दिन में, शाम को, रात को सोने से पहले रिवाइज कर लो। और एक बहुत मतलब की फैक्टर है कि अगर आपको कोई चीज याद नहीं हो रही है ना, अगर कोई चीज याद नहीं हो रही, रात को सोने से पहले just before you are going to sleep उस पेज को ओपन करो। ऐसा नहीं है कि कोई चीज याद नहीं हो रही थी कि पूरा पूरा नाइट्रोजन साइकिल मैम याद कर लेते हैं, ऐसा नहीं। कोई दो चार चीजें, साइंटिस्ट का नाम नहीं याद हो रहा होगा, कोई इंपॉर्टेंट नाम ऐसा आ गया जो याद नहीं हो रहा, आ, किसी पर्टिकुलर मॉलिक्यूल को लेकर, बायोमॉलिक्यूल्स में बहुत सारी चीजें मिलेंगी, जेनेटिक्स में बहुत सारी चीजें मिलेंगी, तो उस नाम को देख लो, मन में दो तीन बार बोल लो और सो जाओ। क्या होगा ना, उस, उस समय आपका ब्रेन बाकी एक्टिविटीज में जब तक इन्वॉल्व होगा तब तक कहीं ना कहीं वो आपके दिमाग में बात रह जाती है, और रह जाएगी तो अगले दिन याद रहेगी। तो ऐसे करके भी आप याद कर सकते हो। रिवीजन की फैक्टर है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट आपको क्या करना है, बीच बीच में आप पढ़ते पढ़ते बोर हो जाते हो, है ना। Get bored while studying, here is a strategy for you. अगर आप बोर हो जा रहे हो बीच में पढ़ते पढ़ते तो एक स्ट्रैटेजी है जिसे आप फॉलो कर सकते हो। मैंने आपसे कहा ना, अपने आप को घिसना नहीं, अपने आप को परेशान नहीं करना। This is not a punishment, this is this is the time for building yourself, this is not the time for punishing yourself. So if you are bored, अगर आप बोर हो जा रहे हो, नॉर्मल है यार, हो सकता है, हो जाएगा ना, कोई बात नहीं, हर इंसान को हो सकता है बीच में कभी कभी लगने लगे यार यार मजा नहीं आ रहा, मोनोटोनस लगने लगे, तो उस समय हम क्या करें, उस समय break the big task into smaller ones, बड़े काम को छोटे छोटे टास्क में तोड़ दो। अगर मुझे, अभी मैंने कहा था मुझे सुबह दो चैप्टर पढ़ने, हो सकता है मुझे दो चैप्टर बहुत बड़े लग रहे हो, यार मैम अब मैं बायोमोलिक्यूल का चैप्टर कैसे पढ़ूं और उसके साथ ही जेनेटिक्स भी सुबह कैसे पढ़ लूं। हाँ नहीं पढ़ सकते ना, बिल्कुल सही बात है। तो मैं क्या करूं, तो मैं उसको ब्रेक कर दूं। ब्रेक कैसे कर दूं, आधे, जैसे हम सेशंस पढ़ते हैं ना, आप मेरे सेशंस को फॉलो करते हो तो आपने देखा है हम चैप्टर वाइज, चैप्टर जो है उसके टॉपिक वाइज सेशंस पर जाते हैं। आप टॉपिक वाइज पढ़ाई करो, जो टॉपिक जिस दिन आपको पढ़ा दिया जा रहा है, जिस दिन आपको सेशन मिल गया उसी दिन पढ़ के उसी दिन खत्म करो, बैकलॉग क्रिएट मत करो।
बड़े बड़े कामों को छोटी छोटी चीजों में डिवाइड कर लो। आ, अगर मुझे केमिस्ट्री और फिजिक्स में, मतलब मान लो मैं केमिस्ट्री एक दिन पढ़ रही हूँ, अगले दिन फिजिक्स, एक दिन केमिस्ट्री, अगले दिन फिजिक्स, अगर मैं ऐसा कर रही हूँ, वैसे डेली आप तीनों सब्जेक्ट को टाइम दो, that is more advisable, पर मान लो किसी रीजन से मैं अगर ऐसा कर रही हूँ तो मुझे क्या करना पड़ेगा अपना, ऐसा नहीं है, ऐसा कर सकती हूँ मैं कि थोड़ी देर मैंने फिजिक्स पढ़ा, फिर मैंने biology पढ़ा, फिर मैंने केमिस्ट्री पढ़ा, फिर मैंने biology पढ़ा, ऐसे करके मैं थोड़ा थोड़ा टास्क में तोड़ दूंगी, चैप्टर्स को ब्रेक कर लूंगी, टॉपिक्स को ब्रेक कर लूंगी। ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ने जाते हो तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जब आप पढ़ते हो बहुत सारी चीजें आपको नहीं मिल जाती हैं जो आपने टेंथ क्लास तक नहीं पढ़ी होती हैं, बहुत सारे स्ट्रक्चर्स ऐसे मिल जाते हैं। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में भी ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर्स और पैटर्न्स मिल जाते हैं। आपको याद करना पड़ता है कि हार्मोनल जो साइकिल चलती है वो कैसी चलती है, ग्राफ दिया हुआ है आपके एनसीईआरटी में। तो आप पूरा का पूरा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम एक दिन पढ़ने की बजाय आप दो दिन में पढ़ सकते हो। एक दिन पूरे हार्मोन्स के बारे में पढ़ लिया, एक दिन पूरे सिस्टम के बारे में पढ़ लिया। सिमिलरली मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में एक दिन पूरा सिस्टम समझ लिया क्या क्या होता है, अगले दिन हमने उसके कि टेस्टिस कैसे बना हुआ है, तीन कोट है उसमें, है ना, tunica albuginea, tunica vasculosa, tunica vaginalis, अरे वो अगले दिन पढ़ लेना, कोई दिक्कत नहीं है। टॉपिक्स को ब्रेक कर लो, तो break the big task into smaller one. दूसरा अपना आता है keep reminding yourself about the end goal. अपने आप को एंड गोल, एंड गोल में ये नहीं कह रही NEET मेरा एंड गोल है, एंड गोल है मेरा, एंड गोल है कि मुझे दिन भर में, मैं उसकी बात कर रही हूं कि मुझे दिन भर में इतने चैप्टर कंप्लीट करने ही है यार। हो सकता है मैं खाना खाने में ज्यादा टाइम ले लूं, हो सकता है सामने वाला वो मेरा फ्रेंड आ गया हो तो मैं खड़े होकर उससे बात कर रहा हूँ, हाँ यार और बता यार कैसा चल रहा है, तूने देखा था उसने वो वाला मोबाइल लिया है, तूने देखा था, अरे ये वाला काम मत करो यार। अपने आप को दिमाग में याद दिलाते रहो कि भाई मुझे दिन भर में इतना पढ़ना है और मैंने नहीं कंप्लीट किया है, मुझे जाके कंप्लीट करने की जरूरत है। वो चीज अपने आप को हमेशा याद दिलाते रहना है कि मेरा दिन भर का टास्क अभी बाकी है। Next, study is part of your daily routine. Study को, पढ़ाई को अपना डेली रूटीन बना लो और मेरी बात मानो, अगर मेडिकल प्रोफेशन से जुड़ना है तो जीवन भर हर दिन पढ़ाई करनी है, हर दिन नया दिन है, हर दिन आपको कुछ सीखने को मिलेगा। आज नहीं, मेरी बात याद रखना, चालीस साल के पचास साल के जब हो जाओगे और रोज नया केस देखोगे, रोज नया पेशेंट देखोगे, तब भी आपको ये लगेगा यार इसमें ये चीज नहीं थी, यार मैंने ये चीज आज नहीं देखी, इस पेशेंट में तो ऐसा केस निकला। अगर इसकी पैथोलॉजी है, मतलब इसका मुझे कॉज पता क्यों नहीं चल रहा कि इसको क्या बीमारी है, तो मैं फिर पढ़ूंगा, फिर मैं पढ़ूंगी, फिर मैं डिस्कस करूंगी। तो learning is always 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 it is going to be there.
तो इसे अपना डेली रूटीन का लाइफ आज से क्यों नहीं बना लेते? कोई भी दिन ऐसा मत जाने दो, जैसे खाना खाना जरूरी है वैसे ही पढ़ना बहुत जरूरी है। अगर मैं खाना खाना नहीं छोड़ती हूँ, अगर मैं खाना खाना नहीं भूलती हूँ, तो मैं एक दिन अपनी पढ़ाई कैसे भूल सकती हूँ जब मेरा एम इतना बड़ा है। नेक्स्ट है involve activities while studying to make it more interesting. अब अपनी पढ़ाई को इंटरेस्टिंग कैसे बनाया जाए? जिंगल्स को इन्वॉल्व करो, कोई जोक को इन्वॉल्व करो। मुझे याद नहीं हो रहा था एड्रेनालिन के बारे में, तो मैंने एड्रेनालिन के बारे में थोड़ा सा देखा कि यार एड्रेनालिन जो है वो कैसे काम करता है, इमरजेंसी सिचुएशन में काम कर रहा है। तो अब मुझे ऐसे याद रह जाएगा कि यार किसी को अगर मान लो बिल्कुल मरने की कगार पे कोई और आदमी आ जाता है ना, तो एड्रेनालिन होता है जो उसकी बॉडी में काम कर रहा होता है। ऐसे करके कुछ चीजें याद करो। अगर मुझे डाइजेस्टिव सिस्टम में रहने वाले स्फिंक्टर याद नहीं होते थे कि स्फिंक्टर यानी क्या होता है, तो मैं ये याद रखती हूँ कि जब मैं मोमोज खाने जाती हूँ तो मोमोज वाले भैया से मैं बोलती हूँ कि भाई मुझे आप पैक करके दे दो, तो वो एक पॉलीथिन रहती है सिल्वर कलर की, उसमें मोमोज रख के ऊपर रबर बैंड लगा के दे देते हैं यार। तो रबर बैंड लगा रहे हैं ताकि मोमोज बाहर नहीं आए। तो स्टमक में स्फिंक्टर प्रेजेंट है, रबर बैंड जैसा एक स्ट्रक्चर, ताकि स्टमक का कंटेंट बाहर नहीं आए। कुछ चीजों को रिलेट करके याद रखो। ऐसा आप सारे सब्जेक्ट्स में कर सकते हो, पर biology में तो ऐसा करना ही है, खुद इंटरेस्टिंग बनाना पड़ेगा। There will be no one कि भाई जो आपको आके ये बोले। और अगर आपसे नहीं हो रहा तो हाँ, आपके पास ये एक अपॉर्चुनिटी है कि आप अपने टीचर्स से ऑनलाइन सब कुछ डिस्कस कर सकते हो। तो आप बोल सकते हो कमेंट में, मैम ये वाले टॉपिक में मुझे थोड़ा सा ये वाला प्रॉब्लम हो रहा है, जिस भी सेशन को आप देख रहे हो कि भाई मैम मुझे ये याद नहीं रह रहा, तो I help you out, I'll, I'll make a trick for you. I'll try to give you something जो आपको कोरिलेट करके याद दिला के रखे, ठीक है। इसके बाद always take time for personal life and enjoy it. मैंने वापस से वही बात है, ऐसा नहीं है कि अपने आप को सजा देनी है या घर वालों को सजा देनी है। घर वालों को सजा मत दो कि बेचारे वो टीवी नहीं देख पा रहे हैं, वो आपके कारण ज्यादा हंस बोल नहीं पा रहे हैं क्योंकि अरे बच्चा पढ़ रहा है। ठीक है, आप अपना टाइम लेकर पढ़ाई करो, सही है वो, पर देर इज अ टाइम. और सबसे अच्छी बात होती है, पता है, आप कभी नहीं भटकते हो अगर आप अपने फैमिली के साथ अपने गोल्स डिस्कस करते हो, अगर आप अपनी फैमिली के साथ अपनी प्रॉब्लम्स डिस्कस करते हो, आप अपने एम से कभी नहीं भटकते, क्योंकि उन्हें मालूम है कि क्या कीमत है आपके उस सपने की जो आप पूरा करना चाहते हो। उस, उस ड्रीम को वो, वो भी उतना ही जी सकते हैं जितना कि आप जी सकते हो। तो अपने फैमिली के साथ इन्वॉल्व रहो, अपने आप को टाइम दो। You need to be happy. अगर खुश रहोगे तो ज्यादा अच्छा पढ़ पाओगे, ये बात याद रखना। प्रिपरेशन रिलेटेड टिप्स, अब ये तो हो गया हमें क्या-क्या करना है throughout the year. Preparation related जो हमारी टिप्स हैं वो क्या हैं? पहला है अंडरस्टैंडिंग ऑफ एनसीईआरटी। एनसीईआरटी जो बुक है बहुत अच्छी है, लेकिन थोड़ी सी स्टूडेंट लेवल पर समझने के लिए कॉम्प्लेक्स लगती है, क्योंकि वो एक लाइन में तीन चैप्टर का आपको सार दे देती है।
जो जो शायद आगे के तीन चैप्टर्स से लेकर आई होगी या पिछले तीन चैप्टर्स से लेकर आई होगी। तो वो एक लाइन में ना बहुत कुछ कह जाती है, कम शब्दों में बहुत सारी बातें बोल देती है। तो आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में जब आप एनसीईआरटी खुद से पढ़ने बैठोगे किसी भी चैप्टर के लिए तो मुश्किल होगा थोड़ा समझने में, मैं मानती हूँ बिल्कुल होगा। तो इसके लिए मैम हम क्या करें, इसके लिए हमें ये करना है कि पहले सेशन देखो, पहले अंडरस्टैंडिंग, पहले उस टॉपिक का सेशन देख लिया, उसको समझ लिया, अब एनसीईआरटी से पढ़ो। अब आपको एनसीईआरटी की एक एक लाइन समझ में आएगी। पहली बार पढ़ने बैठोगे तो नहीं आएगी। सेशन देख लिया है, टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग बना ली है, अब एनसीईआरटी की एक एक लाइन मुझे समझ में आती है। तो अंडरस्टैंडिंग जो एनसीईआरटी की है वो बनानी ही पड़ेगी। नेक्स्ट है चार्ट्स एंड डायग्राम्स। एनसीईआरटी में बहुत सारे चार्ट्स दिए हैं। जैसे अगर हम बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन की बात करें तो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia एक चार्ट बना हुआ है और उस सारे कैरेक्टर्स लिखे हैं। सेल स्ट्रक्चर कैसा होता है, रिप्रोडक्शन कैसा होता है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या होता है, सेल वॉल काई की बनी होती है, होती है या नहीं होती, सारी चीजें वही मेंशन है। तो फिर जब मैं आगे एक एक किंगडम को पढ़ती हूँ तो मुझे ये वापस से याद नहीं करना पड़ता, मोनेरा मतलब कौन सा सेल, प्रोटेस्टा मतलब कौन सा सेल, वो मुझे चार्ट के फॉर्म में आधी चीजें ऑलरेडी याद हैं जो उसका कैरेक्टरिस्टिक है। तो मेरा लोड कम हो जाता है और मुझे विजुअलाइज भी हो जाता है। चार्ट बन, मैं, मैं खुद भी बना लेती हूँ, एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है, बुक में भी दिया हुआ है, मैडम ने भी मुझे बनवा दिया है, तो अब मुझे ज्यादा याद रहेगा। तो हमेशा चार्ट्स और डायग्राम्स की मदद लो। अगर आपको प्रॉब्लम होती है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम समझने में, अगर आपको प्रॉब्लम होती है रेस्पिरेटरी सिस्टम का पूरा फंक्शन समझने में, आप डायग्राम पहले समझो। आप हमेशा देखना, मैं कोशिश करती हूँ कि पहले मैं डायग्राम बना दूं और फिर जनरल बातें बताती हूँ, फिर डायग्राम बनाती हूँ, फिर डायग्राम से रिलेटेड चीजें कोरिलेट करके बताती हूँ। ऐसा क्यों? डायग्राम से चीजें आपको ज्यादा याद रहती हैं, आपको एक सीक्वेंस समझ में आ जाता है। अच्छा, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन में ये ये चीजें इन्वॉल्व थी, इंटरकॉस्टल मसल थी, मसल का भी फंक्शन था, रिब्स का भी फंक्शन था, डायफ्राम डोम शेप थी, उसका भी फंक्शन था। तो वो हो सकता है ना कि आप जब लिख रहे होगे तो आप डायफ्राम लिखना भूल जाओगे, बेचारी सबसे नीचे प्रेजेंट थी पर वो थी वहां पर, आपने ध्यान नहीं दिया। ध्यान कब रहेगा? जब हम डायग्राम बना के याद रहे, याद रखेंगे। तो चार्ट्स और डायग्राम्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत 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 प्रिपरेशन में हेल्प करते हैं। और इनफैक्ट कभी-कभी तो डायग्राम उठाकर सीधा उसमें से लेबलिंग का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो उसे कभी नहीं छोड़ना है। फिर रीडिंग हैबिट बनानी है। मैंने आपसे कहा ना कि अंडरस्टैंडिंग बना ली एनसीईआरटी की, अब एनसीईआरटी को रीड करो। पहले कंसेप्ट समझ लिया, टॉपिक समझ लिया, आरके बैक्टीरिया वाला वीडियो देख लिया, माइकोप्लाज्मा वाला वीडियो देख लिया, अब उसको एनसीईआरटी से रीड करो तो आप ज्यादा अच्छा समझ पाओगे। और रीडिंग हैबिट तो बनानी पड़ेगी, ठीक। नेक्स्ट है की पॉइंट्स में मेमोरी याद रखो। जैसे मैंने बोला ना, पैराग्राफ में अगर लिखोगे तो मुश्किल रहेगा याद करना, पैराग्राफ तो बुक में भी दिया हुआ है, मुझमें और उसमें अंतर क्या हुआ, मैं की पॉइंट्स बना लेती हूँ, ठीक है। की पॉइंट्स कैसे बना लेती हूँ, अगर मुझे याद नहीं रहता कि लाइकन क्या है, तो बजाय इसके कि मैं ये याद करूं कि lichen is a symbiotic association between fungi and this, तो इससे अच्छा मैं ये याद रख लूं कि एल्गे और फंजाई को अगर मैं जोड़ दूं, algae plus fungi is equal to lichen. ऐसे ऐसे वाला की पॉइंट बनाकर याद रखना है, ठीक है।
लिपिड लाइपोप्रोटीन की अगर लेयर है तो मैं लाइपोप्रोटीन नहीं याद रख पाती, तो मैंने अपने नोट्स में लिख लिया lipo plus protein, lipid plus protein, तो अब मुझे याद रहेगा। ऐसे की पॉइंट्स, की पॉइंट्स बना के याद रखना है। नेक्स्ट है एटलीस्ट 32 इयर्स ऑफ PYQs। PYQs जो होते हैं ये चाहे, अच्छा इस, इस बात को याद रखना कि ये मैं 360 अचीव करने के लिए तो बता ही रही हूँ पीवाईक्यू वाला पॉइंट, ये मैं तब के लिए भी बता रही हूँ जब आप कॉलेज में जाओगे और अपने मेडिकल कॉलेज के एग्जाम्स दोगे, तो वहां पर भी आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करने चाहिए, जैसा आपको NEET में भी करना है। और कम से कम मैं 32 इयर्स क्यों बोलती हूँ, मैं इसीलिए बोलती हूँ 32 इयर्स क्योंकि जितने आप स्मार्ट हो उससे ज्यादा स्मार्ट आपके एग्जाम का जो पेपर सेट करने वाले हैं ना वो लोग हैं। क्यों? उन्हें पता है आप 10 साल के क्वेश्चन सॉल्व करके आओगे, पता है उनको प्रीवियस, आप तुमने बुक देखी होगी या तुमने कहीं क्वेश्चन देखा होगा, तुमको लगेगा यार ये वाला क्वेश्चन तो 2 साल पहले आया था, 1 साल पहले आया था, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है। भाई वो 1 साल पहले आई है तो एग्जामिनर को भी पता है, तो वो उससे और पहले जाएंगे। और 10 साल के क्वेश्चन अक्सर लोग सॉल्व करते हैं, तो वो 10 साल के पहले चले गए तो क्या करोगे? वहां से उनने कोई टॉपिक उठा लिया और उसका क्वेश्चन ट्विस्ट करके बना दिया तो क्या करोगे? तो फिर हमें कम से कम इतना सॉल्व करना है, और इतना सॉल्व करने के लिए बुक ढूंढने की जरूरत नहीं है, मैं वो बता दे रही हूँ। Magnet brains IIT JEE NEET के चैनल पर ये सारी चीजें आपको मिल रही हैं। जब हम एनसीईआरटी, जब हम टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन पर जाते हैं तो आपकी अंडरस्टैंडिंग बन जाती है एनसीईआरटी की। फ्लो चार्ट्स और डायग्राम्स आपको सेशन में मिलते हैं। रीडिंग हैबिट आपको खुद बनानी पड़ेगी। की पॉइंट मेमोरी बनाने का ट्रिक बताते रहते हैं बीच बीच में, और जहां पर जरूरत है वहां पर उस टॉपिक के लिए भी, और 32 ईयर्स के क्वेश्चन भी सॉल्व कर रहे हैं। फिर आता है ऑनलाइन टेस्ट सीरीज। अगर आपने ऑनलाइन टेस्ट सीरीज को नहीं दिया ना तो आप अपने आप को मार्क नहीं कर पाओगे, अपने आप को जज नहीं कर पाओगे कि मैं कितने पानी में हूं यार, मेरी कितनी प्रिपरेशन है। क्योंकि डीपीपी मिल गई मैंने सॉल्व कर ली, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिल गए मैंने सॉल्व कर लिया, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिल गए मैंने सॉल्व कर लिया। ये सारे सेशंस मैं लेकर आती हूं आपको biology के लिए। अब बचता है ऑनलाइन टेस्ट सीरीज, उसको ज्वाइन करो। किसी भी टॉपर से 360 वाला जिसने गेन किया है ना मार्क्स, उससे कभी भी बात करोगे उसने ऑनलाइन टेस्ट सीरीज डेफिनेटली की ही होती है, याद रखना इस बात को। नेक्स्ट आता है how to concentrate on study after a long gap. मान लो मैं इस चीज को अज्यूम कर ले कर इसलिए पाती हूँ क्योंकि कई बार स्टूडेंट्स मुझसे ऐसा पूछते हैं कि किसी रीजन से लॉन्ग गैप हो गया, मान लो तबीयत खराब थी तो मेरी कुछ दिन की पढ़ाई छूट गई, हो सकता है कि आ, मेर, मेरी आज नींद ज्यादा लग गई, ठीक है, पढ़ते पढ़ते मेरी नींद लग गई, मैं छह घंटे सो गया, मेरा पूरा दिन खराब हो गया, तो मेरा लॉन्ग गैप हो गया, अब मेरा पढ़ने में मन नहीं लग रहा। या हो सकता है मेरी दीदी चाचा मामा बेट किसी की बेटी की शादी थी, जाना नहीं चाहिए था पर मैं चला गया हूं, अब मेरा क्या होगा, अब मेरा पूरा लॉन्ग वो गैप हो गया।
अभी इस समय एक बात तो याद रखना कि जो बहुत जरूरी हो ना बस वही करना है। ऐसा नहीं है शादियां बाद में हो जाएंगी यार, जिन बच्चों के मुंडन हो रहे हैं वो बाद में हो जाएंगे, जिनका व्रत बंद हो रहा है वो भी बाद में हो जाएगा, उनका व्रत बंद हो जाने तो तुम्हारे व्रत का क्या, दो साल क्या करोगे उसके बाद, ठीक है। इन सब चीजों को थोड़े टाइम अवॉइड करो, बिल्कुल मैं कहती हूँ खुले सरे आम अवॉइड करो। मम्मी पापा को बोलो यार आप चले जाओ, मेरा जरूरी है, मुझे पढ़ना है, समझाओ, ठीक है। तो कहीं नहीं जाना है। और फिर भी अगर किसी रीजन से लॉन्ग गैप हो गया तो क्या करना है, सबसे पहले लिस्ट बनाओ, ठीक है। किस चीज की लिस्ट बनाओ, what you still keep remember and what you have forgotten. कितना याद है, क्योंकि गैप बहुत हो गया तो वो जो पीछे का छूट गया है, जो याद नहीं है, पहले तो उसकी लिस्ट बनाओ। मुझे ये ये टॉपिक तो पूरे अच्छे से याद है, पर ये वाला चैप्टर मुझे अच्छे से याद नहीं है, इसको मुझे वापस से पढ़ना पड़ेगा, पहले तो वो बनाओ। और what you have forgotten, जितना याद है जितना नहीं है, इन दोनों की लिस्ट क्यों जरूरी है? जिसका याद नहीं उसी की बना लेते नहीं, इसलिए कि जो याद है ना बेटा वो अभी तो याद है, थोड़े दिन बाद रश अप हो जाएगा, मतलब कि ऐसे फ्लैश ऑफ हो जाएगा। और जो नहीं याद है उसको तो हमें याद करना पड़ेगा। तो हमने उसको पहले तो लिस्ट बना ली कि अब हमें क्या-क्या करना है, इसमें से क्या डिफिकल्ट है क्या ईजी है। उसके बाद हम क्या करेंगे, रूटीन बनाओ अपने आप का, क्योंकि अब अब क्या करना है, अब हमारा जो प्लान और स्केड्यूल था वो तो हो गया गड़बड़। अब हमें क्या करना पड़ेगा, वापस से वो जो टाइम हमारा बीत गया है, जो लॉन्ग गैप हमारा हो गया है, उसको फुलफिल करने के लिए हमें थोड़ी डबल मेहनत करनी पड़ेगी। और चिंता मत करो, वो डबल मेहनत ज्यादा दिन की नहीं होगी, जितना गैप हुआ है उतने ही दिन की डबल मेहनत है, बाद में फिर आप नॉर्मल अपना स्केड्यूल फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया। तीसरी चीज, अब हम क्या करें, तीसरा स्टडी फॉर शॉर्ट ड्यूरेशन। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि क्योंकि मेरे को जो मेरा डेली प्लान है वो भी पढ़ना पड़ रहा है, फिर मेरे को वो भी कवर करना पड़ रहा है जो मेरा लॉन्ग गैप हो गया है, तो इसके लिए मैं क्या करूं, मैं, मैं बहुत टायरिंग फील कर रहा हूं, तो छोटे छोटे ड्यूरेशन में करो। एक साथ बैठ के लंबी पढ़ाई मत करो, आधे घंटे पढ़ाई करो, एक घंटा पढ़ाई करो, थोड़ा सा गैप ले लो पाँच दस मिनट का, फिर पढ़ाई करो, फिर थोड़ा सा गैप ले लो, फिर पढ़ाई करो, फिर थोड़ा सा गैप ले लो। तो ये वाला पैटर्न आपको फॉलो करना है। इसके बाद क्या करें, कॉन्सेंट्रेट आफ्टर लॉन्ग गैप में आपका नेक्स्ट आता है स्टडी को इंटरेस्टिंग बनाना। पहले हम इंटरेस्टिंग बनाते थे लेकिन हमारा माइंड सेट था कि भाई मेरे को ये अचीव करना है टारगेट, इसलिए मैंने अपना स्टडी को इंटरेस्टिंग बनाया। पर अभी क्या है ना, वो लॉन्ग गैप हो गया है, तो वो जो लॉन्ग गैप है ना वो पूरे टाइम टोचता रहेगा, यार मेरा इतना टाइम वेस्ट हो गया है, मेरे ये टॉपिक छूट गए हैं, सेशंस इतने आगे चले गए हैं, बैकलॉग क्रिएट हो गया। अभी ना इंटरेस्टिंग वाला मजा नहीं आएगा, लेकिन बनाना पड़ेगा, यहां पर भी वो चीज करनी पड़ेगी। ऐसा सोचना बिल्कुल नहीं है कि भाई आ, मैं अभी बिल्कुल इंटरेस्टिंग तो वो बनाने का टाइम नहीं है, जल्दी जल्दी पढ़ना है मुझको, नहीं, इफेक्टिव स्टडी करनी है, क्वालिटी स्टडी करनी है, क्वांटिटी नहीं। भीड़ मत बढ़ाओ, दिमाग में किसी भी टॉपिक की, सेंस निकलना चाहिए। तो हमने स्टडी ने इंटरेस्टिंग बनाना है, तो आप क्या कर सकते हो, वही जो मैंने आपको बताया कि आप वो बना लो, जिंगल्स बना लो, सॉन्ग्स के साथ कोरिलेट कर लो, किसी जोक में कोरिलेट कर लो, एक दूसरे को बोलो भैया तू तो सैंगुइवोर है, तू मेरा सारा खून चूस लेती है बहन, तू सैंगुइवोर है, ऐसे करके याद रख सकते हो। तो इन्वॉल्व it, involve जितना करोगे। नेक्स्ट है चेंज your study area. एक चीज ये भी है कि अगर आपका बहुत ज्यादा गैप हो गया, आप उसको फुलफिल करना चाहते हो और एक ही जगह बैठकर पढ़ते जा रहे हो, तो वो थोड़ा सा मोनोटोनस, थोड़ा सा टायरिंग हो जाता है। आप अपनी जगह चेंज करो, ठीक है। थोड़ी देर सुबह के टाइम देखो ज्यादा चहल पहल नहीं होती, सुबह के टाइम शांत रहता है, बाहर बैठ के पढ़ सकते हो, खुले एरिया में, बालकनी में पढ़ लो, गार्डन में पढ़ लो, कहीं थोड़ा सा बाहर निकल के पढ़ लिया, फिर ड्राइंग रूम में थोड़ी देर बैठ के पढ़ लिया, थोड़ी देर छत पे जाके, टेरेस पे जाके पढ़ लिया। थोड़ी अपनी जगह चेंज करने से अंडरस्टैंडिंग भी वैसी बनेगी। और आपको पता है ये भी एक बहुत बड़ा फैक्ट है, एग्जाम देने जाओगे ना तो आपको ये भी याद रहता है, यार उस दिन मैं छत पे बैठी थी तो मैंने ये पढ़ा था, नहीं इसका आंसर यही है, ये वाली बात मुझे याद है। तो change your place, keep doing that, that will make make the things more effective. Next है motivate yourself. When you don't feel like to study, just think for five minutes all about your goal. जब पढ़ने का मन नहीं कर रहा, पांच मिनट उस उस गोल के बारे में सोचो, पांच मिनट सोचो खुद का हॉस्पिटल होगा जिस दिन कैसा लगेगा। किसी की लाइफ सेव करोगे जब किसी के पेरेंट्स शायद बाहर खड़े होंगे या किसी के आ, बच्चे बाहर खड़े होंगे ऑपरेशन थिएटर के, वहां से जब निकलोगे और उन्हें जवाब दोगे, वो आपको उम्मीद से देखेंगे कि सर क्या हुआ, तो आप उन्हें जब जवाब दोगे ना कि नहीं everything is fine, you know there is nothing better than that in the world. वो अपने आप को वो चीज पे लाओ। सिर्फ ये मत सोचो मेरे को NEET क्वालिफाई करना है, मेडिकल कॉलेज में जाना है, उसके बाद क्या करना है। मेरा खुद का क्लिनिक है, मैं अपने क्लिनिक में खुद जाकर बैठूं, प्रैक्टिस करूं, मैं अपने टाइम से चलूं, एक पेशेंट सेटिस्फैक्शन बने, लोग मुझे जाने, बड़े से बड़ा इंसान मुझे दिखाने आएगा कि भाई आप ये वाला ट्रीटमेंट कर दो, ऐसा हो रहा है तो अब मैं क्या करूं। दो बजे भी रात को कोई आपको बहुत उम्मीद से कॉल करता है कि मैम दर्द हो रहा है तो क्या करूं, तो आपको वो चीज वो चीज हमेशा दिमाग में चलनी चाहिए, ठीक है। तो हमें मोटिवेट खुद को करते रहना है, अपने गोल के बारे में याद दिलाते रहना है। अब मैंने सेशन के स्टार्टिंग में कहा था कि जितने भी क्रीम लेयर के स्टूडेंट हैं जो बहुत अच्छे से मेहनत कर रहे हैं, आज के बाद उनकी मेहनत और पॉलिश हो जाएगी। अब ये है प्रो टिप्स जो कोई नहीं करता, जो सिर्फ वही स्टूडेंट्स करते हैं जिनके पास एक सोर्स है गाइड करने वाला। पहले के टाइम में ना इतना सारा गाइडेंस सोर्स नहीं होता था कि कोई आपको आके ये बता जाए यार कि 360 कैसे गेन करना है, कोई आके ये बता जाए कि यार टाइम मैनेज कैसे करना है। ये वाली चीजें पहले नहीं होती थी। स्कूल में भाई टीचर ने पढ़ा दिया, वहां एक टीचर आप ट्यूशन वगैरह में चले गए उनने पढ़ा दिया, अपना पढ़ लो बेटा, घर जाओ, खाना खाओ, अपना देख लो, हो जाएगा, ठीक है, तुम्हारी मेहनत पर डिपेंड करता है, अगर पढ़ लोगे तो हो जाएगा। ऐसा कोई गाइडेंस नहीं था। अभी क्या है, आपके पास गाइडेंस है, उसका फायदा उठाओ। अब जो ये प्रो टिप है ये क्या है जो अक्सर स्टूडेंट्स को नहीं पता रहती है। अगर आप जुड़े नहीं हो किसी ऐसे टीम से जैसे magnet brains IIT JEE NEET की टीम है, तो अगर आप ऐसी टीम से नहीं जुड़े हो तो आपको वो वो प्रो टिप, मतलब एक, एकदम वो पार करा देने वाली बात पता नहीं चलती है। और वो प्रो टिप पहली क्या है, the first one is summary of NCERT. बहुत बार एनसीईआरटी में जो चैप्टर्स दिए हुए हैं उनके आखिर में जो समरी दी हुई है, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन समरी में से बन के आ जाता है। तो आपको क्या करना है इस चीज के लिए, पहले आप topic wise topic wise explanation पर जाओ। कहां पर देखोगे टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन? एमबी पर देख लोगे, magnet brains IIT JEE NEET की जो चैनल है उस पर, ठीक है। उसके बाद अपनी एनसीईआरटी की अंडरस्टैंडिंग तो बिल्ड हो गई भैया, एनसीईआरटी एकदम बढ़िया जबरदस्त समझ में आ गई, ठीक है, लेसन पूरा पढ़ लिया, चैप्टर पढ़ लिया। अब इसके बाद जाओ इसकी समरी पर, अब इसकी समरी को भी पढ़ो। एक्चुअली में जो टॉपिक पढ़ा है उसी का चैप्टर पढ़ा है और उसी की समरी पढ़ रहे हो, तो यहाँ पे आपको सब समझ में आएगा, बल्कि बहुत बेहतर समझ में आएगा और क्वेश्चन यहाँ से बनने वाला है। तो ये बिल्कुल नहीं भूलना है, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, और स्पेशली biology में तो बिल्कुल भी नहीं, समरी को आप छोड़ ही नहीं सकते। नेक्स्ट है आपके पास लेबलिंग ऑफ डायग्राम। बहुत बार डायग्राम के नीचे जो डिस्क्रिप्शन दिया होता है उस डिस्क्रिप्शन से डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेते हैं, ठीक है। तो लेबलिंग्स पर जाओ, डिस्क्रिप्शन पे जाओ, हो सकता है लेबलिंग में से निकाल के कोई चीज पूछ ली जाए। तो डायग्राम के लेबलिंग्स और डिस्क्रिप्शन, दो बातें मैंने बताई हैं, वो याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट है, एक लास्ट चीज है एनसीईआरटी एग्जाम्पलर। एनसीईआरटी जो है वो उसी का एनसीईआरटी एग्जाम्पलर है, ठीक है। एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में एन नंबर ऑफ क्वेश्चंस है, very short answer, short answer, long answer, everything is there, MCQs भी है। अब उसमें एनसीईआरटी एग्जाम्पलर ने ही क्वेश्चन बनाए हैं, तो ये जो NEET वाले हैं ना, एनटीए जो है वो डायरेक्टली यहां से भी क्वेश्चन उठा लेती है, ठीक है। तो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर पे बहुत खास तरीके से फोकस करना है। इसके लिए हम क्या करें, अगर आपके पास एनसीईआरटी की बुक है तब तो ठीक है, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर की भी बुक बुक है तब तो ठीक है, नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हो, पर पीडीएफ में आपको सिर्फ क्वेश्चंस मिलेंगे, आंसर्स नहीं मिलेंगे एनसीईआरटी की वेबसाइट से। तो उसके लिए क्या करें, Magnet Brains का जो मेन चैनल है वहां पर एनसीईआरटी एग्जाम्पलर हर एक टॉपिक के लिए, हर एक सब्जेक्ट के लिए, हर एक चैप्टर के लिए ऑलरेडी सॉल्व कराई हुई है। Go and start and keep watching it. जितना ज्यादा एनसीईआरटी के क्वेश्चंस, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे, एक्चुअली में मैं आपको बताती हूँ एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के जो क्वेश्चंस होते हैं ना, ये पता है कौन से क्वेश्चंस होते हैं? हॉट्स।
ये हॉट्स के क्वेश्चंस होते हैं जो बाकी बुक्स में हॉट्स के नाम से दिए होते हैं, high order thinking skill questions. इन क्वेश्चंस का नाम है एनसीईआरटी एग्जाम्पलर ने यही वाले क्वेश्चंस इंक्लूड किए, तो थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग में समय आपको लगेगा, तो आपको समय ना लगे इसीलिए क्या आपके लिए सिंप्लीफाई कर दिया गया है। Magnet Brains के चैनल पर एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का पूरा का पूरा सेशन है, हर चैप्टर के हर एक क्वेश्चन को पकड़ के सॉल्व कराया गया है। आपको अपनी हैबिट में लाना है कि जब मैं एनसीईआरटी एक चैप्टर की पढ़ लूं, जब मैं एनसीईआरटी की अंडरस्टैंडिंग बना लूं, समरी पढ़ लूं, डायग्राम प्रैक्टिस कर लूं, फिर मुझे उसी चैप्टर की जाकर के एनसीईआरटी एग्जाम्पलर देखना है और सॉल्व करना है, उसके सेशंस भी करने हैं। ये तीन बातें आपके लिए बहुत प्रो टिप्स हैं, यही हैं वो उम्दा बनाने वाली बातें, ठीक है, जहां अक्सर स्टूडेंट्स लैक करते हैं। I hope अभी आपका रास्ता बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। I hope आपका रास्ता अभी बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कैसे हमें 360 मार्क्स अचीव करने हैं। इस पर आपको पूरा परफेक्ट गाइडेंस मैंने प्रोवाइड करने की जी जान लगाकर कोशिश की है, कोई भी चीज मैंने नहीं छोड़ी है। तो अब आपको यहां से हर चीज अपने साथ अपने दिमाग में रखनी है, लॉन्ग टर्म मेमोरी के फॉर्म में स्टोर करनी है। That should flow inside your blood. आ, आपको क्या करना है, सिर्फ थोड़ा सा अफेक्शन शो करना है। आपको इंटरेक्शन बनाने के लिए आई, लाइक कर देना है, सब्सक्राइब कर लेना है, शेयर कर देना है। जो छोटे भाई बहन आपके ऑलरेडी ये सोचते हैं कि उन्हें भी डॉक्टर बनना है, उनको अभी से ये दिखा दो, वो अभी से समझ जाएंगे कि हमें आगे जाके क्या करना है। They they form a pattern जहां पर शायद थोड़ा सा आप लेट हो गए हो, और अगर आप लेट नहीं हो, एक्चुअली में लेट कहना पड़ता है, रियलिटी है वो, इसीलिए, otherwise there is no such thing. आप कभी भी उठकर किसी भी दिन डे वन से स्टार्ट कर सकते हो और उस 360 टारगेट को अचीव कर सकते हो अगर आप इस सेशन की सारी चीजों को फॉलो करते हो। कहां पर आपको लेक्चर्स मिलेंगे NEET के लिए? Magnet Brains IIT JEE NEET के चैनल पर। It is the only channel that provides you 100% free education for the biggest exam of all times, that is the NEET, that can change the, change your life forever. तो आपको क्या करना है, सिर्फ इतना करना है एंड कीप स्टडिंग। कुछ भी आप पूछना चाहते हैं आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, I am going to reply to you. और क्या करना है, जोर से जाके पढ़ाई करने लग जाना है, पर कंसिस्टेंट रहना है, मोटिवेटेड रहना है। इन दोनों बातों को भूलना नहीं है, कंफ्यूज नहीं करना है। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you so much and take care.